Hellod Dosto, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम दीपक है और मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Apka HR Consultant में। दोस्तों, आज के इस video में हम लोग बात करेंगे एचआर के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है GRIEVANCE HANDLING। GRIEVANCE HANDLING एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप लोग एचआर के फील्ड में करियर बनाना चाहते हैं या आप लोग एचआर के फील्ड में काम कर रहे हैं तो। और ये बहुत ही ज़्यादा ट्रिकी टॉपिक भी होता है क्योंकि GRIEVANCE HANDLING जो है आपको करना पड़ता है एम्प्लॉयज़ का भी, मैनेजर्स का भी, किसी का भी, किसी के आ, कि, किसी का भी GRIEVANCE जो है आपके पास आ सकता है। तो इसको हैंडल करना बहुत ही ज़्यादा ट्रिकी होता है और आज हम इसी के बारे में डिटेल में जानेंगे। तो बिना देरी किए हुए चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस स्लाइड में हम लोग बात करेंगे what is grievance handling। Grievance handling basically क्या है। तो GRIEVANCE HANDLING मैं नॉर्मल से अगर बताऊं तो एक प्रकार का फॉर्मल प्रोसेस होता है जो कि एचआर परफॉर्म करता है, जिसमें एम्प्लॉयज़ के कंप्लेंट्स और जो भी अगर वो डिससेटिस्फाइड है किसी भी चीज़ को लेके तो उसको रजिस्टर किया जाता है और उसके ऊपर काम किया जाता है, उसको सॉल्व करने की कोशिश की जाती है। ठीक है, तो ये बेसिकली GRIEVANCE HANDLING का डेफिनेशन होता है या मतलब होता है। ठीक है, एम्प्लॉयज़ के बहुत सारे कंप्लेन हो सकते हैं, हो सकता है उसका किसी के साथ झड़प हुआ हो, हो सकता है उसकी बहस अपने मैनेजर के साथ हो गई हो, वो अपने काम से डिससेटिस्फाइड हो। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं अगर आपके पास आती हैं, एक एचआर के पास आती है, तो वो GRIEVANCE HANDLING में ही जाता है। और ये एक प्रकार का ना स्ट्रक्चर्ड चैनल होता है एम्प्लॉयज़ के लिए, ताकि वो अपने कंसर्न्स को राइज कर सकें, है ना। और ये कौन-कौन से कंसर्न हो सकते हैं, कितने प्रकार के ये कंसर्न हो सकते हैं। अगर let's say कोई एम्प्लॉय अगर आपके पास आता है कोई भी कंसर्न लेके, तो उसको आप किस कैटेगरी में डिफाइन करेंगे। तो ये पांच प्रकार के कंसर्न हो सकते हैं। सबसे पहला है वर्क पॉलिटिक्स से कंडीशन, जो ऑफिस में ऑफिस पॉलिटिक्स होती है उससे रिलेटेड कोई परेशानी हो सकती है, कोई एम्प्लॉय कंप्लेन कर सकता है वर्क पॉलिटिक्स को लेके। Then second है सैलरी और बेनिफिट को लेके, अगर हो सकता है उसको अच्छे से सैलरी नहीं मिल रही है, हो सकता है उसको अपने जो सहकर्मी हैं, जो कोवर्कर है, उसकी सैलरी पता लगी हो, पता लगा हो कि उसको कम सैलरी मिलती है, उसके बेसिस पे भी वो कंप्लेन लेके आ सकता है आपके पास। अगर उसके खिलाफ कोई डिसिप्लिनरी एक्शन लिया गया है और उसको लगता है कि नहीं ये डिसिप्लिनरी एक्शन जो है मेरे खिलाफ जो हुआ है वो गलत है, तो उस केस में भी वो आपके पास GRIEVANCE HANDLING के लिए आ सकता है, GRIEVANCE लेके। नेक्स्ट आता है डिस्क्रिमिनेशन और हरासमेंट। अगर उसके साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है या हरासमेंट हो रहा है, उस केस में भी वो GRIEVANCE रेज कर सकता है एचआर के पास जाके। लास्ट में मैनेजमेंट डिसीजन होता है। इन केस मैनेजमेंट कोई डिसीजन लेता है जो कि एम्प्लॉय के फेवर में नहीं जाता है, तो इस केस में भी वो GRIEVANCE को रेज कर सकता है और एचआर को जो है उसके ऊपर एक्शन लेना ही होता है। तो ये पांच कैटेगरी होती हैं दोस्तों GRIEVANCE की। Then जो गोल होता है, goal of grievance handling is to find the fair and timely resolution. Simple सा फंडा है कि अगर आपके पास कोई GRIEVANCE आता है, एक एचआर के पास कोई GRIEVANCE आता है, उसका सॉल्यूशन ढूंढना मेन चीज़ है और फेयर सॉल्यूशन ढूंढना।
टाइमली बेसिस पे, जिससे कि एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर दोनों ही सेटिस्फाइड हो। तो ये मेन काम होता है दोस्तों GRIEVANCE HANDLING में। होप आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। दोस्तों इस स्लाइड में हम लोग जानेंगे कि प्रोसेस क्या होता है GRIEVANCE HANDLING का। सबसे पहले जो है कोई भी एम्प्लॉय अगर उसको किसी को किसी प्रकार का भी कोई GRIEVANCE है किसी को भी लेके, ठीक है, जो मैंने पांच वहाँ पे कैटेगरीज बताई उस पांचों कैटेगरी में किसी प्रकार का कोई भी GRIEVANCE है, सबसे पहली चीज़ वो क्या करेगा, वो GRIEVANCE को फाइल करेगा। फाइल करने के लिए कहाँ जाएगा, एचआर से बात करेगा। हो सकता है मान लीजिए कई कंपनी में फाइल नहीं होता होगा, कंप्लेन ही होता है, तो आपको एचआर के पास जाना है, एचआर से आपको बात करनी है, एचआर को अपनी GRIEVANCE बतानी है कि यार मेरा जो है मेरे मैनेजर के साथ अच्छे से नहीं बन रहा है, उसने मेरे को ये ये बोला है, तो जो है मैं उसके खिलाफ जो है कंप्लेन रेज करना चाहता हूँ या GRIEVANCE है मुझे उसको लेके, तो इसके ऊपर एक्शन लीजिए। तो क्या होगा, एचआर जो है आपका कंप्लेन राइज करेगा और रेज करने के लिए वो फाइल करेगा उस GRIEVANCE को, ठीक है। ये पहली चीज़ होगी। दूसरी चीज़ इन्वेस्टिगेशन होगा। जो एचआर डिपार्टमेंट होगा वो जो डेजिग्नेटेड मैनेजर है उसके साथ मिलके, जो उसका खुद का डेजिग्नेटेड मैनेजर है उसके साथ मिलके एक ग्रुप टीम बना के जो है पूरी इन्फॉर्मेशन वो गैदर करेंगे, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, क्या फैक्ट्स हैं, सारे फैक्ट चेक होंगे और इन्वेस्टिगेशन होगा इस मैटर के बारे में पूरा। देन अगला आता है रेजोल्यूशन। फिर जब भी पूरा सोल्यूशन मिल जाता है एचआर को तो रेजोल्यूशन जो है सॉल्यूशन निकाला जाता है। वो दोनों पार्टीज़ को आमने सामने बैठा के जो है बताया जाता है कि ये गलती आपकी थी, ये दोबारा नहीं होनी चाहिए, और एम्प्लॉय को भी बताया जाता है कि ये ये चीज़ें जो है अब आपके साथ नहीं होंगी, ठीक है। तो ऐसा करके रेजोल्यूशन निकाला जाता है। देन लास्ट में जो है जैसे रेजोल्यूशन निकल जाता है, लास्ट में आता है डॉक्यूमेंटेशन। जो भी रेजोल्यूशन निकाला गया है वो ऐसा ही नहीं कि उसको छोड़ दिया जाएगा, उसको प्रॉपर डॉक्यूमेंट भी किया जाना चाहिए और वो एचआर का काम होता है, ठीक है। क्योंकि पूरा जो थ्रू आउट प्रोसेस रहा है GRIEVANCE फाइलिंग से लेके इन्वेस्टिगेशन करना, देन उसके बाद रेजोल्यूशन निकालना, वो सारा का सारा जो है प्रोसेस लेंदी होता है, तो उसको बाकायदा उसको फाइल करके रखना पड़ता है। तो ये एचआर का काम होता है। तो ये प्रॉपर प्रोसेस होता है। पहले GRIEVANCE फाइल करना होता है एचआर को, सेकंड इन्वेस्टिगेशन करना होता है, तीसरा रेजोल्यूशन फाइंड करना होता है या सोल्यूशन फाइंड करना होता है, और लास्ट में उसको डॉक्यूमेंट करना होता है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ता हूँ दोस्तों। दोस्तों इस स्लाइड में हम लोग जानेंगे कि बेनिफिट्स क्या-क्या हैं GRIEVANCE HANDLING के। जो सबसे पहला बेनिफिट निकल के आता है वो है इम्प्रूव्ड एम्प्लॉय रिलेशन। क्योंकि अगर कोई एम्प्लॉय जो कंप्लेन लेके गया है अपनी, जो उसकी समस्या है वो लेके गया है, अगर उसको एचआर सॉल्व कर देता है तो इससे क्या उसके अंदर कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ कंपनी जो है मेरा ख्याल रख रही है और साथ में जो है मैं यहाँ पे लंबे समय तक काम कर सकता हूँ। वही एम्प्लॉय जो कल को छोड़ने की सोच रहा था अब वो लॉन्ग समय, लंबे समय तक जो है कंपनी में काम करने का सोचेगा। इससे क्या बाकी एम्प्लॉयज़ के ऊपर भी प्रभाव पड़ेगा और इससे क्या एम्प्लॉय रिलेशन काफ़ी अच्छा मेंटेन होगा कंपनी में। सेकंड है रिड्यूस्ड कॉन्फ्लिक्ट।
It's a formal process to help and address issue before they escalate into bigger problems. कहने का मतलब है कि जब भी एम्प्लॉय के पास से अगर कोई GRIEVANCE आता है एचआर के पास, उसको टाइमली जो है रिजॉल्व कर देने से क्या होगा कि जो कॉन्फ्लिक्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगा नहीं। नहीं तो क्या होगा कि अगर वो कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व नहीं होता है और वो कंटिन्यू एस्केलेट होता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है, तो बड़े ऊपर मैनेजमेंट के पास भी जाके एस्केलेट करेगा और जो है कंपनी की रेपुटेशन को हार्म करेगा, रिलीज हो जाएगा। देन नेक्स्ट है लीगल कॉम्प्लायंसेस। क्योंकि देखिए, अगर जो एम्प्लॉय अपनी समस्या लेके गया है और वो कहीं ना कहीं अगर लीगल लीगैलिटी से जो है जुड़ा हुआ है और टाइम पे GRIEVANCE अगर रिजॉल्व नहीं होता है एचआर से, तो एम्प्लॉय के पास पूरा हक है वो जो है लेबर लॉ की मदद ले सकता है। तो वो लेबर लॉ लॉयर के पास जा सकता है, वहाँ पे जो है कंपनी के खिलाफ कंप्लेन कर सकता है। तो अगर टाइमली GRIEVANCE HANDLING हो जाती है, जो उसका कंप्लेन था उसको रिजॉल्व कर दिया जाता है, तो लीगल कंप्लायंसेस से भी जो है लीगल ट्रबल से भी कंपनी बच सकती है। तो ये तीसरा बेनिफिट है। चौथा है early detection of the problem. देखिए, कभी भी कोई भी कंपनी में जब भी एम्प्लॉय ज्वाइन करता है तो आदमी उसके अंदर तो जाके देखा नहीं कि भाई कैसा इंसान है, कंपनी में काम करते करते ही पता चलेगा कि कैसा इंसान है। तो अगर कॉन्फ्लिक्ट ऐसा कुछ आता है, लेट्स से एग्जांपल के तौर पे मैनेजर और एम्प्लॉय के बीच कुछ होता है और मैनेजर गिल्टी है, है ना, तो अगर ये GRIEVANCE एम्प्लॉय की तरफ से आती है कि मैनेजर ने ऐसा ऐसा बोल दिया जिसके कारण जो है मुझे अच्छा नहीं लग रहा, I am thinking to leave, अगर ऐसा कुछ होता है, ठीक है, और इसको एचआर सॉल्व कर देते हैं, इससे ये भी पता चलता है कि भाई प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है, क्या उस मैनेजर को ज़्यादा ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है, क्या नया मैनेजर हायरिंग करने की ज़रूरत है, और ऐसी क्या चीज़ें हैं जिसको ध्यान में रख के जो है अगली हायरिंग की जाए। तो इससे जो है प्रॉब्लम पहले से डिटेक्ट हो जाती है, है ना। तो ये चार बेनिफिट है दोस्तों अगर आप देखें GRIEVANCE HANDLING के बारे में। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा दोस्तों। अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं इसी प्रकार के नए नए कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आता रहूँगा। बस अपना प्यार और साथ इसी तरह बनाए रखिएगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद दोस्तों।